नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे online YouTube platform crazy GK trick पर। मैं हूं दिनेश साहू और जो हमारी World Geography की एमसीक्यूज और पीवाईक्यूज सीरीज चल रही है, इसको आगे बढ़ाते हुए आज हम नेक्स्ट लेक्चर को डिस्कस करेंगे। आज हमारा फिफ्थ लेक्चर होने वाला है। लास्ट लेक्चर में हमने पृथ्वी की आंतरिक संरचना या फिर इनर स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ के बारे में डिस्कस किया था। जो हमारी ये सीरीज है, मैं थोड़ा सा बता दूं कि यहाँ पर जो भी हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जो प्रीवियस ईयर्स में अलग अलग एग्जाम्स में आए हुए हैं या फिर आपके आगे आने वाले एग्जाम्स में जहाँ से भी क्वेश्चन आ सकते हैं, है ना, जिन भी टॉपिक से, तो एक एक करके सारे टॉपिक्स को हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। इससे आपको ये भी आइडिया लगेगा कि एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चन हमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो इस सीरीज़ के माध्यम से आपका काफ़ी अच्छा रिवीजन होने वाला है किसी भी टॉपिक का। इस सीरीज़ को फॉलो जरूर कीजिए। टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा अपडेट देना चाहूँगा। यदि आप हमारे साथ जुड़ करके किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से Root एप्लीकेशन को Download कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिफरेंट फाउंडेशन कोर्सेज मिल जाते हैं, इंडिविजुअल फाउंडेशन कोर्सेज मिल जाते हैं, तो इनको आप अवेल कर सकते हैं। लाइव और रिकॉर्डेड दोनों तरीके के बैचेस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। कंप्लीट जीएस पढ़ना है तो जीएस का फाउंडेशन बैच आपको मिल जाएगा, एसएससी का फाउंडेशन बैच आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो एक बार आप विजिट जरूर कर लीजिए हमारी एप्लीकेशन को। इसके अलावा यदि आप मुझसे geography पढ़ना चाहते हैं, इंडियन geography हो या फिर World Geography हो, तो आपको मेरे रिकॉर्डेड और लाइव दोनों तरह के कोर्सेज यहाँ पर मिल जाते हैं। तो एक बार आप हमारी एप्लीकेशन को Download जरूर कर लीजिए और विजिट जरूर कर लीजिए। चलिए सीधे हम पहला क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करते हैं। <clears throat> पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे प्राथमिक चट्टानों, है ना, प्राइमरी रॉक्स की श्रेणी में रखा गया है, है ना। प्राथमिक चट्टानों की बात हो रही है, प्राइमरी रॉक्स की बात हो रही है। ठीक है, तो थोड़ा सा इसमें हम समझते हैं कि इसका आंसर क्या होगा और आखिर क्यों होगा। तो इसका जो आंसर है वो होगा आग्नेय चट्टान या फिर जो इग्नियस रॉक्स होती हैं, इनको हम प्राथमिक चट्टान या फिर प्राइमरी रॉक्स बोलते हैं। देखिए, आज से जब करोड़ों वर्ष पहले पृथ्वी का निर्माण हुआ है ना, जैसे कि आप ये देखेंगे पृथ्वी की आंतरिक संरचना में हमने डिस्कस किया था कि पृथ्वी के केंद्र का तापमान कितना है, 6000 डिग्री सेल्सियस है। मतलब पृथ्वी अभी अंदर से गर्म है। हमने आपको डिस्कस हमने डिस्कस किया था ना कि जैसे जैसे आप पृथ्वी के क्रस्ट से कोर की ओर जाते हो तो टेम्परेचर बढ़ता है, दाब बढ़ता है, है ना, घनत्व बढ़ता है, तो अंदर से पृथ्वी अभी भी गर्म है। लेकिन जब पृथ्वी का निर्माण हुआ था आज से करोड़ों वर्ष पहले, तो उस समय पृथ्वी बाहर से भी गर्म थी, है ना। पृथ्वी का जो ये क्रस्ट वाला पार्ट अभी आपको सख्त चट्टानों के रूप में दिखता है, तो ये भी क्या था, गर्म था, है ना। यहाँ पर गर्म पदार्थ था या फिर ये गर्म था। अब जब ये गर्म पदार्थ धीरे धीरे ठंडा हुआ, ठीक है, तो इसी गर्म पदार्थ के ठंडा होने के पश्चात एक चट्टानें बनी जिनको हम बोलते हैं आग्नेय चट्टानें। ठीक है, आग्नेय चट्टानें। तो पहली बार जब हमारी पृथ्वी में कोई चट्टानें बनी, है ना, तो उनको हम बोलते हैं आग्नेय चट्टानें। उस समय पूरी पृथ्वी पर क्या थी, आग्नेय चट्टानें थी, क्योंकि वो गर्म पदार्थ जो था जब वो ठंडा हुआ और सख्त हुआ, चट्टानों का रूप लिया, तो उसको हमने आग्नेय चट्टानें बोला। फिर इसके ही अपक्षय अपरदन के द्वारा अवसादी चट्टानें बनी और उसके रूप उसके रूपांतरण के कारण कायांतरित या फिर रूपांतरित चट्टानें बनी। अभी हम आगे डिस्कस करेंगे अवसादी और रूपांतरित के बारे में, अभी मैं आपको आग्नेय चट्टानें समझा रहा हूँ, ठीक है। तो इस प्रकार से आग्नेय चट्टानें बनी है, ठीक है। तो इसलिए इसको हम बोल रहे हैं कि ये प्राथमिक चट्टानें, मतलब सबसे पहले कौन सी चट्टानें बनी थी, तो आग्नेय चट्टानें ही सबसे पहले अस्तित्व में आई थी, आपको याद रखना है। इसके अलावा क्या वर्तमान में भी आग्नेय चट्टानें बनती हैं? तो जी हाँ बिल्कुल, जो ज्वालामुखी होते हैं, ठीक है, ज्वालामुखी, अब ज्वालामुखी में भी दो प्रकार से उद्गार होता है, एक तो दरारी उद्गार होता है और एक जो ज्वालामुखी होते हैं उसके थ्रू उद्गार होता है, ठीक है। तो ज्वालामुखी से जो लावा निकलता है और जब वो लावा ठंडा होकर के जम जाता है तो उससे जो चट्टानें बनती हैं उनको भी हम आग्नेय चट्टानें बोलते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा कि प्राइमरी चट्टानें कौन सी हैं, तो आग्नेय चट्टानें जो हैं इनको हम प्राइमरी चट्टानें बोलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, जानवरों, वनस्पतियों और सूक्ष्म जीवों के अवशेष किस प्रकार की चट्टानों में देखने को मिलते हैं, है ना। अवसाद इनको आप बोल सकते हैं, जीवाश्म इनको आप बोल सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जो अवसादी चट्टानें हैं या फिर जो या फिर जो सेडिमेंट्री rocks हैं, इसमें आपको जानवरों, वनस्पतियों और सूक्ष्म जीवों के अवसाद देखने को मिलेंगे। अब जो अवसादी चट्टानें हैं बच्चों, सेडिमेंट्री rocks हैं, इनका निर्माण कैसे हुआ इसको भी जरा आप समझ लीजिए, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल देखिए ये ना, ये कोई आग्नेय चट्टान है, अभी हमने आग्नेय चट्टान को समझ लिया, ठीक है, ये कोई आग्नेय चट्टान है मान लीजिए, ठीक है। अब क्या होता है, पृथ्वी पर बहुत सारी चीजें चलती रहती है, जैसे कि वर्षा हो रही है तो लगातार जल इसके ऊपर गिर रहा है, ठीक है, ठीक है, ताप पड़ रहा है इस पर, सूर्य की रोशनी पड़ रही है, टेम्परेचर पड़ रहा है, तो क्या होता है जब टेम्परेचर पड़ता है तो चट्टानें फैलती हैं और जब रात में फिर ठंडा मौसम होता है तो वो सिकुड़ सिकुड़ती हैं, तो ये प्रक्रिया लगातार चलती रहती है। तो इसके कारण क्या होता है, चट्टानों की जो ऊपरी सतह होती है ये ढीली पड़ जाती है और समय के साथ इनका क्या हो जाता है, अपक्षय अपरदन हो जाता है, वेदरिंग इरोजन हो जाता है, ठीक है। और यही जो टूटा हुआ हिस्सा है एक स्थान से दूसरे स्थान इस प्रकार से हवा के द्वारा या फिर जल के द्वारा इस प्रकार से ट्रांसफर हो जाता है, ठीक है। और इसी प्रकार से लगातार इनके जमाव से, ठीक है, एक नई चट्टान बनती है जिसको हम बोलते हैं अवसादी चट्टानें, ठीक है, अवसादी चट्टानें। अब जो ये अवसादी चट्टानें हैं ये आग्नेय चट्टानों के अपक्षय अपरदन के पश्चात भी बन सकती हैं, कायांतरित चट्टानों के अपक्षय अपरदन के पश्चात भी बन सकती हैं। तो ठीक है, इसमें कोई जरूरी नहीं है कि आग्नेय चट्टानों की ही अपक्षय अपरदन के बाद अवसादी चट्टानें बने। अब देखिए क्या हुआ, ये कुछ अवसाद आकर के इस प्रकार से इकट्ठे हुए, ठीक है, अब यहाँ मान लीजिए कुछ जीव जंतु थे, ठीक है, वो मर गए और इसी चट्टान के बीच में दब गए, ठीक है। कोई पेड़ पौधों की पत्तियां थी, ठीक है, वो यहाँ पर आई और वो यहाँ पर ही दब गई, इन अवसादों के बीच में दब गई। फिर से यहाँ पर अवसाद आए और ऊपर एक लेयर में जम गए, फिर से अवसाद आए ऊपर लेयर में जम गए, ठीक है। तो इस प्रकार से लगातार लाखों करोड़ों वर्षों की प्रक्रिया के दौरान अवसादी चट्टानों का निर्माण होता है। और चूंकि यहाँ पर जीव जंतु और पेड़ पत्तियों के जो ये जो अवसाद होते हैं ये हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। जो वन अवसादी चट्टानें होती हैं तो आपको याद रखना है, ठीक है। तो जानवरों, वनस्पतियों और सूक्ष्म जीवों के अवशेष जो होते हैं किसमें पाए जाएंगे, अवसादी चट्टानों में, सेडिमेंट्री रॉक्स में हमें देखने को मिलेंगे। आगे जैसे जैसे हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे आपको और क्लैरिटी चीज़ों में आती जाएगी, ठीक है। तो याद रखिएगा इस प्रकार से इसका निर्माण होता है। अगला है रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति किन चट्टानों से होती है, ठीक है। आग्नेय को हमने समझा, अवसादी को हमने समझा, ठीक है। तो इसके बाद हमने जो तीन ही प्रकार की चट्टानें होती हैं, एक तो आग्नेय होती है, ठीक है, जिनको हम इग्नियस रॉक बोलते हैं, एक होती है अवसादी सेडिमेंट्री, और एक होती है कायांतरित या फिर इसको ही हम बोलते हैं रूपांतरित या फिर इसको हम बोलते हैं मेटामॉर्फिक, है ना। ये तीन प्रकार की ही हमें चट्टानें देखने को मिलती हैं, ठीक है, रासायनिक संरचना के आधार पर। तो ये दो तो हमने समझ लिए, आग्नेय और अवसादी कैसे बनती हैं, कायांतरित कैसे बनती हैं, इनको भी आप समझिए, ठीक है। अब लगातार देखिए पृथ्वी पर ताप के कारण, दाब के कारण और अन्य रासायनिक अभिक्रियाओं के कारण, जैसे मान लीजिए कोई आग्नेय चट्टान है, ठीक है, इस पर सूर्य का ताप लगातार पड़ रहा है, ठीक है, दाब पड़ रहा है और अन्य बहुत सारी रासायनिक क्रियाएं चलती रहती हैं, ठीक है। ये लाखों करोड़ों वर्षों की घटना है, ऐसा नहीं है कि कुछ सौ पचास सालों की बात है, ठीक है। तो लगातार इन रासायनिक अभिक्रियाओं के कारण क्या होता है, ये चट्टानों का रूप ही चेंज हो जाता है, इसका स्वरूप ही चेंज हो जाता है और इनको ही हम बोलते हैं कायांतरित चट्टानें या फिर रूपांतरित चट्टानें, ठीक है। तो आग्नेय का भी रूपांतरण हो सकता है और अवसादी का भी रूपांतरण हो सकता है। तो दोनों ही चट्टानों के रूपांतरण के पश्चात रूपांतरित या फिर कायांतरित चट्टान का निर्माण होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा कैसे होती है इनकी उत्पत्ति, तो आग्नेय और तलछटी चट्टानों के रूपांतरण के पश्चात इनकी उत्पत्ति होती है, ठीक है। आग्नेय भी है और तलछटी मतलब क्या है, अवसादी चट्टान को ही तलछटी चट्टान बोलते हैं, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। तो याद रखिएगा ऐसे रूपांतरित चट्टानों का निर्माण होता है, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं। अब यहाँ पर जरा देख लीजिए, एक मैप है, है ना। जैसे मान लीजिए आग्नेय चट्टान है, ठीक है। ये कौन सी रॉक है, इग्नियस रॉक, जो कि गर्म पदार्थ के ठंडे होने के पश्चात बनी है, ठीक है। अब क्या हुआ, इसका हुआ अपक्षय और अपरदन, ठीक है, वेदरिंग और इरोजन हुआ इसका, ठीक है। तो इससे कुछ अवसाद निकले इस प्रकार से टूट फूट के, कुछ जल के द्वारा बहाकर ले जाए गए एक दूसरे से, कुछ, कुछ जल के द्वारा एक, एक जगह से दूसरी जगह बहाकर ले गए, ले जाए गए, कुछ हवा के द्वारा एक जगह से दूसरी जगह ले जाएगा, इस प्रकार से, ठीक है। और क्या हुआ, इसका एक जगह निक्षेपण हुआ, मतलब एक जगह ये जमा हो गए और इनका सघनीकरण हुआ, समय के साथ इनमें दृढ़ता आई, इनका सघनीकरण हुआ और एक चट्टान बनी जिसको हम बोलते हैं अवसादी चट्टान, ठीक है। बात समझ में आई। आग्नेय चट्टान थी, इसके अवसादों के निक्षेपण और सघनीकरण के द्वारा सबसे पहले इनका अपक्षय अपरदन हुआ, ये टूटी फूटी एक स्थान से दूसरे स्थान गई, ठीक है। फिर उनका क्या हुआ, निक्षेपण हुआ, एक जगह जाकर के जमा हुई वो, और उनका सघनीकरण हुआ और उसने एक चट्टान का रूप ले लिया जिसको हमने बोला अवसादी चट्टान, ठीक है। अब इस अवसादी चट्टान में क्या हुआ, ताप और दाब पड़ा और बहुत सारी रासायनिक अभिक्रियाएं हुई, तो इसका एक स्वरूप ही चेंज हो गया और इस स्वरूप के चेंज होने के पश्चात एक और चट्टान बनी जिसको हमने बोला रूपांतरित चट्टान या फिर कायांतरित चट्टान, ठीक है। अब इस रूपांतरित चट्टान का भी क्या हो सकता है, अपक्षय अपरदन हो सकता है, तो इससे पुनः क्या बन सकती है, एक अवसादी चट्टान बन सकती है, ठीक है। इसके अलावा इसी प्रकार की आग्नेय चट्टान का भी जब रूप चेंज हो जाता है ताप दाब और अन्य रासायनिक अभिक्रियाओं के द्वारा, तो इससे भी रूपांतरित चट्टानें बनती हैं, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये पूरा साइकिल होता है, सेल चक्र होता है, रॉक साइकिल होता है, ये मैप आपको बनाते हुए आना चाहिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, भूगर्भ में विशाल आकार की गुंबद गुंबदाकार आग्नेय चट्टान को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? क्या बोल रहा है, भूगर्भ में, भूगर्भ में मतलब पृथ्वी के अंदर विशाल आकार की, विशाल आकार की गुंबद मतलब इस प्रकार की संरचना, ठीक है, कि जो आग्नेय चट्टान है इनको क्या कहा जाता है। ये खासतौर पर हम कब पढ़ते हैं, जब ज्वालामुखी वाला टॉपिक पढ़ते हैं तो उसके द्वारा, ज्वालामुखी के द्वारा या फिर मैग्मा के द्वारा, लावा के द्वारा जो स्थल आकृतियों का निर्माण किया जाता है पृथ्वी के ऊपर और पृथ्वी के अंदर, तो उसमें ये चीज हम पढ़ते हैं। तो इसको जो बोलते हैं वो बोलते हैं बैथोलिथ। क्या बोलते हैं, बैथोलिथ, ठीक है। तो ये एक्चुअली होता क्या है, जैसे मान लीजिए ये हमारा क्रस्ट है, ठीक है, क्रस्ट है, यहाँ पर आपको पता है एस्थेनोस्फीयर है, ये क्या है, एस्थेनोस्फीयर है, दुर्बलता मंडल है, जहां पर क्या मैग्मा भरा हुआ है, ये क्या है, मैग्मा है, ठीक है। अब मैग्मा क्या करता है बच्चों, एक मान लीजिए इसको ये इस प्रकार से पृथ्वी में बहुत सारी दरारें होती हैं, ठीक है, इस प्रकार से बहुत सारी दरारें होती हैं, तो पृथ्वी यदि इस मैग्मा, मैग्मा क्या करता है, यहाँ पर संवहन धाराएं चलती हैं, है ना, इस प्रकार से। यदि इसको कहीं भी जगह मिलती है ऊपर निकलने की, ये लगातार यहाँ पर पुश करता रहता है इस प्रकार से, ठीक है। जैसे ही इसको जगह मिलती है तो ये ऊपर आ जाता है, कैसे, ज्वालामुखी के थ्रू ये इस प्रकार से ऊपर आ जाता है, ठीक है। और यहाँ पर जब वो ठंडा होकर के जम जाता है तो उसको ही हम क्या बोलते हैं, बेसाल्ट चट्टाना वगैरह बोलते हैं।
लेकिन क्या होता है, कई बार यहाँ दरारों में फंसकर भी अलग अलग फॉर्म में ये जम जाता है, ठीक है। और यदि मान लीजिए कुछ इस बड़ी आकार में जमे, कुछ इस प्रकार से जम जाए, ठीक है, पृथ्वी के अंदर ही, तो इसको ही हम बोलते हैं बैथोलिथ। क्या बोलते हैं इसको ही हम? बैथोलिथ। ज्वालामुखी वाला लेक्चर जब हम डिस्कस करेंगे तो उसमें और डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पृथ्वी के अंदर वाले हिस्से में जो इस प्रकार से गुंबद आकार की एक बड़े आकार की संरचना होती है उसको हम बैथोलिथ बोलते हैं। इसी प्रकार से बहुत सारी संरचनाएं होती है, फैकोलिथ, लैपोलिथ और बहुत सारी होती है ना। कैकोलिथ कुछ नहीं होता है, लेकिन ये कुछ संरचनाएं होती हैं। यहाँ पर देखिए एक मैप है, जैसे देखिए ये जो आप देख रहे हैं गुंबद आकार की संरचना दिख रहे हैं, ये इनको हम बोलेंगे बैथोलिथ, ठीक है। ये ये बैथोलिथ है, ठीक है, गुंबद आकार की संरचना। और भी बहुत सारी चीजें होती है, जैसे कि ये देखिए इस प्रकार की जो संरचना होती है पृथ्वी के अंदर, इसको हम बोलते हैं सिल। इस प्रकार की जो खड़ी संरचना होती है इसको हम बोलते हैं डाइक, ठीक है। इसको हम बोलते हैं लैकोलिथ। ये तस्तरी नुमा जो संरचना है इसको हम लैकोलिथ बोलते हैं। इस प्रकार की जो संरचना होती है मशरूम के जैसे, इसको हम लैपोलिथ बोलते हैं, ठीक है। तो पृथ्वी के अंदर ही है ये, देखिए यहाँ पर माउंटेन है, वॉल्केनो है ये, ठीक है, और ये पृथ्वी के अंदर ही लावा जम रहा है, ऊपर आने से पहले ही जम रहा है। तो ये अलग अलग आंतरिक संरचनाएं होती हैं जो कि लावा के ठंडे होने के पश्चात ही बनती हैं, जिनको हम अलग अलग नाम से जानते हैं, ठीक है। चलिए next lecture sorry next question देख लेते हैं, कोयला किस चट्टान में पाया जाता है, ठीक है। तो हमने देखा है कि भैया जो कोयला होता है एक जीवाश्म ईंधन है, ठीक है, जीवाश्म। अब यदि आपको ये जीवाश्म का मतलब पता है तो आप समझ जाएंगे कि कोयला किस चट्टान में पाया जाता है। जीवाश्म क्या होता है, जैसे मान लीजिए कोई कीड़े मकोड़े हैं, ठीक है, या फिर कुछ बनस वनस्पति है, ठीक है, ये ये मान लीजिए कोई कीड़ा मकोड़ा है, ठीक है, ये क्या हुआ, इसकी डेथ हो गई, ये समाप्त हो गया, इसका जीवन समाप्त हो गया, इसको मोक्ष की प्राप्ति हो गई। और समय के साथ क्या हुआ, जब ये मर गया तो इसकी बॉडी यहाँ पर ही रह गई, ठीक है, और इसकी कोई हड्डी थी, ठीक है, और समय के साथ ये क्या हुआ, पृथ्वी के अंदर दब गया, ठीक है। इसी प्रकार से मान लीजिए आज से करोड़ों वर्ष पहले जो आपको पता है बहुत सारी वनस्पति थी, ठीक है, हमारी पृथ्वी पर इस प्रकार से बहुत सारी वनस्पति थी, और पृथ्वी की उथल पुथल के चलते क्या हुआ, ये जमीन के अंदर दब गई, और वही हजारों करोड़ों वर्षों में क्या हुआ, कोयले में चेंज हो गई, कोयले में चेंज हो गई। तो एक प्रकार से ये क्या है, इन जो ये पेड़ पौधे और जीव जंतुओं के वन अवसाद थे, ठीक है, तो उसके ही पश्चात एक कोयला और पेट्रोलियम जैसी चीजें बनी हैं, ठीक है। तो कैसे बनी है, ये अवसाद ही तो थे इनके, है ना, चाहे आप जीव जंतु की बात कर लीजिए, पेड़ पौधों की बात कर लीजिए, ठीक है, तो एक प्रकार की अवसादी चट्टानों में कोयला हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, परतदार चट्टानें, ठीक है। जो परतदार चट्टानें होती हैं इनको ही हम अवसादी चट्टानें भी बोल देते हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स बोल देते हैं। तो आपको याद रखना जो कोयला है ये परतदार या फिर अवसादी चट्टानों में देखने को मिलता है। इसी प्रकार से जो पेट्रोलियम है, ठीक है, वो भी कहाँ देखने को मिलता है, तो परतदार या फिर अवसादी चट्टानों में देखने को मिलता है। बलुआ पत्थर हो गया, चूना पत्थर हो गया, कोयला हो गया, ठीक है। क्या क्या इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ बलुआ पत्थर, ठीक है।
चूना पत्थर हो गया, ठीक है, ठीक है, कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया। तो ये सभी क्या है, ये अवसादी चट्टानों में ही जीवाश्म ईंधन है एक प्रकार से, मतलब ये तो जीवाश्म ईंधन नहीं है, ठीक है, ये अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं और कोयला पेट्रोलियम जीवाश्म ईंधन के अंतर्गत आ जाते हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए कुछ इस प्रकार की देखिए ये लेयर में, परतों में ये अवसादी चट्टानें हमें देखने को मिलती हैं। अगला है पृथ्वी के आंतरिक भाग में किस चट्टान का निर्माण अधिक ऊष्मा और दबाव के चलते हुआ है। अभी मैंने आपको बताया था अधिक ऊष्मा और दबाव के चलते कौन सी चट्टानों का निर्माण होता है, तो कायांतरित या फिर जो रूपांतरित चट्टानें होती हैं, ठीक है, इनका निर्माण कैसे होता है, तो इनका जो निर्माण है वो अधिक ऊष्मा और अधिक दबाव के चलते होता है, आपको याद रखना है, ठीक है। मैंने आपको बताया कि ताप के कारण, दाब के कारण और अन्य रासायनिक क्रियाओं के चलते पृथ्वी पर इन रूपांतरित चट्टानों का निर्माण होता है। रूपांतरित चट्टानें आग्नेय से भी रूपांतरित हो सकती हैं और इसके अलावा आप देखें तो अवसादी से भी रूपांतरित हो सकती हैं, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, आपको याद रखना है। इसके अलावा इसके एग्जाम्पल की बात करें तो संगमरमर, ठीक है, संगमरमर, अभ्रक, हीरा, ठीक है, ये सब जो है ये कायांतरित चट्टानों के कुछ एग्जाम्पल हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, निर्माण की दृष्टि से निम्न में से कौन सी चट्टान सर्वाधिक प्राचीन है। अब मैंने आपको समझा दिया है तो आपको एक समझ डेवलप हो गई होगी, तो आप बता सकते हैं कि आग्नेय चट्टानें जो हैं इनका निर्माण सबसे पहले हुआ और पृथ्वी के इतिहास में सबसे पुरानी चट्टानें कौन सी हैं, इग्नियस रॉक्स ही हैं या फिर आग्नेय चट्टानें ही हैं। इनका निर्माण अभी भी हो रहा है, लेकिन जब सबसे पहले पृथ्वी का निर्माण हुआ था तो प्राथमिक तौर पर जिन चट्टानों का निर्माण हुआ था वो आग्नेय चट्टानें ही थी, है ना। अगला है, निम्न में से कौन सा कारण चट्टानों के रूपांतरण के लिए उत्तरदायी नहीं है। जब भी नहीं क्वेश्चन में आए तो इसको मार्क कर लेना है आपको। फिर से हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा कारण चट्टानों के रूपांतरण के लिए उत्तरदायी नहीं है। तो मैंने आपको बताया ताप के कारण रूपांतरण होता है, दाब के कारण भी होता है और घुलन के कारण भी होता है, ठीक है, जबकि अपरदन के कारण रूपांतरण नहीं होता है। अपरदन यदि होता है तो बिल्कुल एक नई चट्टान बन जाती है जिसको हम बोलते हैं अवसादी चट्टान है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, अपरदन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कायांतरित शैल है, ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा। अब भी मैंने आपको बताया जो संगमरमर होता है, ठीक है, जो संगमरमर होता है यह एक रूपांतरित चट्टान का एग्जाम्पल है। किसका रूपांतरण, और ये किसका रूपांतरण होता है, तो चूना पत्थर, ठीक है, चूना पत्थर जो कि एक किसका एग्जाम्पल है, यह एक अवसादी चट्टान है, यह एक अवसादी चट्टान है। तो इस पे ही जब ताप पड़ता है, दाब पड़ता है और अन्य रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं तो ये किसमें चेंज हो जाती है, ये संगमरमर में चेंज हो जाती हैं। तो चूना पत्थर का ही रूपांतरण क्या है, चूना पत्थर का ही रूपांतरण संगमरमर है, आपको याद रखना है, ठीक है। और ये एक कायांतरित सेल है या फिर रूपांतरित सेल है, आपको याद रखना है, मेटामॉर्फिक सेल है बल्कि। और बात करें चूना पत्थर की तो ये कैसा है, ये अवसादी है। ग्रेनाइट कैसा है, आग्नेय है। कोयला कैसा है, अवसादी है। ये आपको पता होना चाहिए कि कौन सी चट्टानें या फिर कौन सा खनिज पदार्थ किसका एग्जाम्पल है, आग्नेय का है, अवसादी का है या फिर किसका है, ठीक है। कुछ यहाँ पर मैंने आपको एग्जाम्पल लिखे हैं और ये सभी किसका एग्जाम्पल है, अवसादी तो रूपांतरित है ना, मतलब ये अवसादी चट्टान है और इनका रूपांतरण इस साइड लिखा हुआ है। जैसे कि जो शैल होती है, ठीक है, इसका रूपांतरण किसमें होता है, स्लेट में होता है, ठीक है। ये कौन सी चट्टानें हैं, चट्टानें हैं रूपांतरित हैं, और ये कौन सी चट्टानें हैं, तो अवसादी हैं। चूना पत्थर जो होता है इसका रूपांतरण किसमें होता है, तो संगमरमर में होता है। अभी जो हमारा क्वेश्चन था, बलुआ पत्थर जो होता है ये क्वार्ट्जाइट में चेंज होता है। कॉन्ग्लोमरेट जो होता है ये भी क्वार्ट्जाइट में चेंज होता है। बिटुमिनस कोयला जो है ये ग्रेफाइट और हीरे में चेंज होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से इनका रूपांतरण होता है और ये अलग चट्टानें बन जाती हैं समय के साथ। कुछ आग्नेय चट्टानें भी हैं, जैसे कि ग्रेनाइट, ग्रेनाइट नीस में चेंज हो जाती है रूपांतरित होके। बेसाल्ट ये एम्बीवोलाइट में चेंज हो जाती है और बेसाल्ट सिस्ट में भी चेंज हो जाती है। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर नोट डाउन कर लीजिए, महत्वपूर्ण है, अक्सर डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से एग्जाम में आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ से आपको ये भी पता चल गया ये सारी कौन सी चट्टानें हैं, अवसादी हैं, ये सब कायांतरित हैं, ये आग्नेय हैं और ये क्या है, कायांतरित हैं, ठीक है। I think आपको चीजें समझ में आ रही हो। नेक्स्ट है आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। तो बेसाल्ट चट्टानें कई बार हम पढ़ चुके हैं, जब पृथ्वी के बाहर लावा आता है और जब वो ठंडा होकर के जमता है तो उसको हम बोलते हैं बेसाल्ट चट्टानें, ठीक है। लावा जब ठंडा होकर के जमता है उसको हम बेसाल्ट चट्टानें बोलते हैं। बलुआ पत्थर अवसादी है, संगमरमर कायांतरित है। क्वार्ट्जाइट कैसी चट्टान है, तो कमेंट बॉक्स में बताइए कि जो क्वार्ट्जाइट है ये किस प्रकार की चट्टानें हैं, ठीक है। इसका आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। चलिए नेक्स्ट है, अधोलिखित कौन सी चट्टान में जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, किसमें जीवाश्म नहीं पाए जाएंगे। बलुआ पत्थर तो भैया अवसादी है ना, तो इसमें तो जीवाश्म पाए जाएंगे, ठीक है। शैल भी क्या है, अवसादी है, तो इसमें भी क्या पाए जाएंगे, इसमें भी जीवाश्म पाए जाएंगे, ठीक है। कॉन्ग्लोमरेट भी अवसादी है, इसमें भी जीवाश्म पाए जाएंगे। याद रखिएगा जो अवसादी चट्टानें होती है ना बच्चों, इसमें तो जीवाश्म आपको देखने को मिलेंगे ही, ठीक है, याद रखिएगा। जबकि जो ग्रेनाइट है ये एक आग्नेय चट्टान है, पृथ्वी के अंदर जब लावा ठंडा होकर के जम जाता है तो उसको हम ग्रेनाइट रॉक्स बोलते हैं, ठीक है। चलिए इसके कुछ एग्जाम्पल भी हैं, ठीक है, देख लेते हैं। जैसे कि देखिए किसके हैं ये, अवसादी चट्टानों के हैं, ठीक है, अवसादी चट्टानों के हैं, देख लेते हैं। जैसे कि चीका, चीका जो है ये बारीक कणों के द्वारा निर्मित होता है जल द्वारा। शैल ये चीका और बालू के द्वारा निर्मित होता है। बलुआ पत्थर ये जल द्वारा निर्मित होता है। कोयला जीव जंतुओं के अवसादों द्वारा या फिर वनस्पतियों के द्वारा निर्मित होता है, यहाँ पर आप कर लीजिएगा, ठीक है। चूना पत्थर जो होता है कैल्शियम जीव जंतुओं द्वारा निर्मित होता है, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये सब कुछ अवसादी चट्टानें हैं। नेक्स्ट है क्वार्ट्जाइट निम्नलिखित में से किसका कायांतरण है या फिर किसका रूपांतरण है, ठीक है। तो जो क्वार्ट्जाइट है ये बलुआ पत्थर का रूपांतरण है, आपको याद रखना, ठीक है। बलुआ पत्थर एक क्या है, अवसादी चट्टान है, सेडिमेंट्री रॉक है, और जो क्वार्ट्जाइट है ये क्या है, एक रूपांतरित चट्टान है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। चूना पत्थर किसका एग्जाम्पल है, अवसादी चट्टान है। सेल क्या है, तो अवसादी चट्टान है, तो ऐसे आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए यहाँ पर देख लीजिए, शेल, शेल किसमें चेंज होता है, स्लेट में चेंज होता है, ठीक है। चूना पत्थर संगमरमर में चेंज होता है, बलुआ पत्थर क्वार्ट्जाइट में चेंज होता है, कॉन्ग्लोमरेट क्वार्ट्जाइट में चेंज होता है, और बिटुमिनस कोयला ग्रेफाइट हीरे में होता है, ये अभी हमने डिस्कस किया था। अगला है निम्नलिखित में से कौन सी आग्नेय चट्टानें नहीं हैं, आग्नेय चट्टानें नहीं हैं, जब भी नहीं मिले उसको मार्क कीजिए, ठीक है। तो कौन सी नहीं है देख लेते हैं हम, ठीक है। बेसाल्ट तो भैया आग्नेय है, ग्रेनाइट <clears throat> आग्नेय है, ग्रेबो भी आग्नेय आग्नेय है। डोलोमाइट जो है ये क्या है, एक अवसादी चट्टान है, क्या है, अवसादी चट्टान है ये, ठीक है, सेडिमेंट्री रॉक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, सेडिमेंट्री रॉक है। बाकी तीनों क्या है, आग्नेय चट्टान है, ठीक है। चलिए तो ये बच्चों हमने तेरह ही क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, लेकिन तेरह क्वेश्चन की डिस्क्रिप्शन के साथ सारी चीजें मैंने आपको समझाई हैं। आई थिंक ये लेक्चर आपको समझ में आया होगा और इस टॉपिक से कैसे क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते हैं ये भी चीजें आपको थोड़ा सा समझ में आई होंगी, ठीक है। इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको आपके अपकमिंग एग्जाम्स में भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो फिलहाल आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही। वीडियो लेक्चर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।